नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे इस चैनल जानकारी पर। दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों, 28 अक्टूबर 2023 को लगने वाले चंद्र ग्रहण के दिन बस कर लीजिएगा। एक रुपए के सिक्के और काली मिर्च का ये प्राचीन काल के समय का महा उपाय जीवन के हर कष्टों से तुरंत मिल जाएगी आपको मुक्ति। माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से न केवल आपके जीवन में होगी धन की वर्षा, बल्कि आप बन जाओगे करोड़पति। दोस्तों, 28 अक्टूबर 2023 को साल का अंतिम और महाचंद्र ग्रहण लगने जा रहा। ज्योतिष वैदिक पढ़ाई के अनुसार यह कोई मामूली सा चंद्र ग्रहण नहीं होगा, बल्कि एक विशाल चंद्र ग्रहण होगा। इसलिए चंद्र ग्रहण न केवल पूरी दुनिया के ज्योतिष बल्कि वैज्ञानिक भी बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें, डेढ़ सौ वर्षों बाद एक ऐसा चंद्र ग्रहण लगने जा रहा है जिसमें पहली बार बावन तरीके के शुभ योग बन रहे हैं और इसी चंद्र ग्रहण के दिन शरद पूर्णिमा भी पड़ रही है। शरद पूर्णिमा हमारे हिंदू धर्म में एक विशेष और खास महत्व दिया गया है। शरद पूर्णिमा हिंदू धर्म की सबसे बड़ी पूर्णिमा मानी जाती है और आपकी जानकारी के लिए बता दें, इसी पूर्णिमा के दिन माता लक्ष्मी जी धरती पर वास करने आती है और इस दिन आप कोई भी उपाय करेंगे, उस उपाय को आपको पलट करके लाभ जरूर मिलेगा और साक्षात माता लक्ष्मी का वरदान और आशीर्वाद मिलेगा। और इस दिन अगर आपने हमारे वीडियो में बताए हुए एक रुपए के सिक्के और काली मिर्च का उपाय दो चार मिनट का समय निकाल के कर लिया तो यकीन मानिए दोस्तों, इस उपाय को करने के बाद न केवल आपको अपने जन्म जन्मांतर की गरीबी, परेशानी, कष्ट और समस्याओं से तुरंत के तुरंत मुक्ति मिल जाएगी, बल्कि अगर आपने एक रुपए के सिक्के और काली मिर्च का उपाय 28 अक्टूबर 2023, जिस दिन शरद पूर्णिमा पड़ रही है, इस दिन सही तरीके से कर लिया तो साक्षात आपको माता लक्ष्मी जी का वो वरदान और वो आशीर्वाद मिलेगा, जिसके बाद न केवल आपके जीवन में धन की वर्षा होगी, बल्कि आपको आपके का साथ मिलेगा, आपके जीवन में धन की वृद्धि होगी और मान के चलिए धन संबंधित हर तरह की परेशानी से आपको मुक्ति मिल जाएगी। दोस्तों, बहुत ध्यान से सुनिएगा जो आपको हम बता रहे हैं। जब भी चंद्र ग्रहण लगता है तो ग्रहों के सेनापति शनि, सूर्य और राहु आमने सामने होते हैं। शास्त्रों में वर्णित है, जितनी देर चंद्र ग्रहण लगा रहता है उतनी देर जितनी भी दैवीय शक्ति होती है उनका प्रभाव लगभग लगभग ना के बराबर हो जाता है। इसलिए चंद्र ग्रहण के दौरान कोई भी उपाय किया जाए, वो उपाय कभी भी खाली नहीं जाता है। उस उपाय का पलट करके एक व्यक्ति को लाभ जरूर मिलता है। और अगर आप 28 अक्टूबर 2023 के दिन सिर्फ दो चार मिनट का समय निकाल करके विधि विधान से एक रुपए के सिक्के और काली मिर्च का उपाय कर लेते हैं, जिसके बारे में आज के इस वीडियो में हम आपको तंत्र शास्त्र के अनुसार बताने जा रहे हैं, तो इस उपाय को करने के बाद आपको अपने जीवन की समस्त तरह की परेशानियों से तुरंत के तुरंत मुक्ति मिल जाएगी, बल्कि साक्षात आपको माता लक्ष्मी का वरदान और जरूर मिलेगा।
अब आप बार बार ये सोच रहे होंगे कि एक रुपए के सिक्के और काली मिर्च का उपाय करके आपको माता लक्ष्मी का आशीर्वाद कैसे मिल सकता है। तो देखिए दोस्तों, प्राचीन मान्यताओं के अनुसार अगर माता लक्ष्मी जी की कभी भी पूजा पाठ की जाती है तो उनकी पूजा में हमेशा प्राचीन मुद्रा का पहला सिक्का रखा जाता है। और आपने देखा भी होगा, आपके घर पर दशहरा की पूजा हो गई, दिवाली की पूजा हो गई या माता लक्ष्मी की कोई भी पूजा को शुरू किया जाता है, उसमें रुपए के सिक्के से ही माता लक्ष्मी की पूजा को शुरू किया जाता है। ये बहुत ही फलित बताया गया है और ऐसा करने से उस व्यक्ति को माता लक्ष्मी का वरदान और आशीर्वाद मिलता है। दूसरी तरफ जो काली मिर्च होती है दोस्तों, माता लक्ष्मी जी की प्रिय चीजों में से एक चीज है काली मिर्च का उपाय। एक ऐसा उपाय हमारे तंत्र शास्त्र में बताया गया है जो अगर सही दिन पर सही मार्ग पर किया जाए तो वो उपाय कभी खाली नहीं जा सकता है। और अगर आप चाहते हैं कि माता लक्ष्मी की पूजा आप जो करने जा रहे हैं वो पूजा तुरंत सिद्ध हो जाए, उस पूजा को पलट करके लाभ जरूर मिले, तो दोस्तों माता लक्ष्मी की पूजा में आपको काली मिर्च का प्रयोग तंत्र शास्त्र के अनुसार करना चाहिए। और दोस्तों एक बात को समझ लीजिए, जब भी चंद्र ग्रहण लगता है तो आपने देखा भी होगा कि मंदिर के जितनी कपाट होते हैं, दरवाजे होते हैं, उनको बंद कर दिया जाता है, क्योंकि चंद्र ग्रहण के दौरान जितनी भी नकारात्मक शक्तियां होती हैं वो अपनी चरम सीमा पर होती है और इस दौरान आप कोई भी उपाय करेंगे उस उपाय का आपको करके लाभ जरूर मिलेगा। दोस्तों इस बार का चंद्र ग्रहण भारत में दिखाई देगा और चंद्र ग्रहण का सूतक काल भारत में मान्य भी होगा। अब आप सोच रहे होंगे कि सूतक काल क्या है ता है, तो दोस्तों सूतक काल होता है वो एक ऐसा अशुभ समय होता है जिसे दौरान आप कुछ ऐसी गलतियां हैं जो आप भूल कर भी नहीं कर सकते हैं और उसकी जानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे। और अगर आपने जाने अनजाने में चंद्र ग्रहण के सूतक काल में वो गलतियां कर दी जिसके बारे में हमारे वेद पुराण में सख्त मनाही है, आपको अपने में कई तरह के दोषों का सामना करना पड़ सकता है। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि चंद्र ग्रहण जो 28 अक्टूबर को लगने जा रहा है वो कितने बजे शुरू होगा, कितने बजे खत्म होगा, चंद्र ग्रहण का सूतक काल कितने घंटे का होगा, चंद्र ग्रहण के सूतक काल के दौरान वो कौन सी सावधानियां हैं जो आपको बरतना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। फिर हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि वो कौन से ऐसे उपाय हैं जो एक रुपए के सिक्के और काली मिर्च के उपाय, जिन उपायों को अगर आपने चंद्र ग्रहण वाले दिन कर लिया तो मान के चलिए साक्षात आपको माता लक्ष्मी का वरदान और मिलेगा। इसलिए इस वीडियो को लास्ट तक, अंत तक बिना भगाए देखिएगा। और अगर आप चाहते हैं कि माता लक्ष्मी जी की कृपा सदैव आपके और आपके परिवार पर बनी रहे, माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आप अपने जीवन में बहुत ही उन्नति करें, बहुत ही आगे जाए, तो दोस्तों पूरी सच्ची श्रद्धा और पूरे विश्वास के साथ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में जाकर के तुरंत लिख दीजिए माता लक्ष्मी जी की जय। और एक काम कीजिएगा, कमेंट बॉक्स अपनी राशि डाल दीजिएगा। आपकी राशि के अनुसार कोई भी ऐसा उपाय होगा जो चंद्र ग्रहण वाले दिन करके आप लाभ पा सकते हैं।
वो आके हम आपके कमेंट के रिप्लाई में बता देंगे। परंतु आपसे निवेदन था, वीडियो लाइक करना मत भूलिएगा। सबसे पहले हम आपको ये बता देते हैं कि 28 अक्टूबर 2023 को चंद्र ग्रहण लग रहा है। तो देखिए, 28 अक्टूबर 2023 की रात्रि को चंद्र ग्रहण ग्यारह बजकर इकतीस मिनट पर उपछाया में प्रवेश करेगा। चंद्रमा का जो पूरा प्रभाव होगा वो एक बज छह मिनट से शुरू हो जाएगा। चंद्र ग्रहण का जो मध्यकाल होगा वो एक बजकर चौवालीस मिनट पर लगेगा और चंद्र ग्रहण का जो खंडग्रास होगा वो एक बजकर बावन मिनट पर होगा और चंद्र ग्रहण का जो समापन होगा वो दो बजकर बाईस मिनट पर होगा। परंतु सबसे ज्यादा जरूरी आपका ये जानना है कि चंद्र ग्रहण का जो सूतक काल होगा वो 28 अक्टूबर की शाम चार बजकर बत्तीस मिनट से शुरू हो जाएगा। दोस्तों, चंद्र ग्रहण के सूतक काल के दौरान कुछ ऐसा नकारात्मक शक्तियां होती हैं जिनका प्रभाव बहुत तेज हो जाता है। इस दौरान को ऐसी गलतियां हैं जो आपको भूल कर भी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि अगर आपने जाने अनजाने में चंद्र ग्रहण के सूतक काल के दौरान वो गलतियां ने कर दी हैं जिसके बारे में हमारे पुराने शास्त्रों में सख्त मनाही है, तो दोस्तों आप कितनी भी मेहनत कर लीजिए, अपने जीवन में कितना भी परिश्रम कर लीजिए, आप कभी भी सफल नहीं हो पाएंगे। आपको अपने जीवन में दुविधाओं से, परेशानियों से, दिक्कतों से हमेशा झेलना पड़ेगा। इसलिए बहुत ध्यान हो जाइए दोस्तों, क्योंकि इस चंद्र ग्रहण के दौरान बावन तरीके के शुभ योग बनने जा रहे हैं और इन योगों का लाभ उठाते हुए अगर आप हमारे वीडियो में बताए उपाय करेंगे तो उन उपायों का लाभ आपको जरूर मिलेगा। परंतु चंद्र ग्रहण के सूतक काल के दौरान कुछ ऐसी गलतियां हैं जो आपको भूल कर भी नहीं करनी चाहिए। तो वो कौन सी गलतियां हैं जो चंद्र ग्रहण के सूतक काल के दौरान आपको नहीं करनी चाहिए? चलिए आपको एक एक करके, परंतु वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन था, वीडियो लाइक करना मत भूलिएगा। तो दोस्तों, चंद्र ग्रहण का सूतक काल 28 अक्टूबर की शाम चार बजकर बत्तीस मिनट से शुरू हो जाएगा। आपको इस बात का ध्यान रखना होगा। 28 अक्टूबर की शाम को जब चार बजकर बत्तीस मिनट बज जाएं तो आपको इस दौरान ना तो नमक खरीदना है ना तो लोहा खरीदना है, वरना आपके जीवन में आपके ऊपर दरिद्रता अच्छा जाएगी। दूसरा उपाय, चंद्र ग्रहण के सूतक काल के बाद ना तो मूर्ति ना तुलसी के पौधे को छुइएगा, ये बहुत ही अशुभ बताया गया है। हमारे वेद पुराण में इसकी सख्त मनाही है। तीसरा उपाय, चंद्र ग्रहण के सूतक काल के बाद आपको इस बात का विशेष करके ध्यान रखना होगा। अगर आपके घर पर कोई भी गर्भवती महिला है वो ना घर से बाहर निकले और अपने दरवाजे को ना खोले। तीसरा उपाय, आपको इस बात का ध्यान रखना होगा, चंद्र ग्रहण के सूतक काल के बाद घर की महिलाएं घर की कंघी को ना देखे, ना कंघी का इस्तेमाल करे। इसी तरह 28 अक्टूबर 2023 को शनिवार पड़ रहा है और आपको इस बात का विशेष करके ध्यान रखना होगा।
ये चंद्र ग्रहण के सूतक काल के बाद मांस, मछली, अंडा, गुटखा, पान, मसाला, दारू, इन सबसे आपको बिल्कुल दूर रहना होगा। अगर आप इन चीजों का ध्यान नहीं देते हैं तो दोस्तों मान के चलिए इस चंद्र ग्रहण के बाद आपके जीवन में आपको शनि दोष, मंगल दोष, साढ़े साती ढैया जैसे दोषों का सामना करना पड़ सकता है। अभी तक हम वीडियो में बताया कि चंद्र ग्रहण के सूतक काल के बाद वो कौन सी गलती है जो आप भूल कर भी नहीं कर सकते। अब आपको हम इस वीडियो में बताते हैं कि चंद्र ग्रहण के दौरान वो कौन सी गलती है जो आपको भूल कर भी नहीं करनी चाहिए। देखिए, चंद्र ग्रहण जो लगने जा रहा है वो रात में ग्यारह बजकर तीस मिनट से शुरू हो जाएगा। इस दौरान बस आपको यह ध्यान रखना है कि आप और आपके पूरे परिवार में चंद्र ग्रहण लगने के बाद कोई भी ना खाना खाए ना खाना बनाए। दूसरा, अगर आपकी शादी हो चुकी है तो आप अपने जीवन साथी से दूर रहेंगे। चंद्र ग्रहण के बाद आप लोग शारीरिक संबंध ना बनाए। तीसरा, आप लोगों को इस बात का विशेष करके ध्यान रखना होगा, जैसे ही चंद्र ग्रहण लग जाता है घर की झाड़ू को ऐसी जगह छुपा दीजिएगा जहां पर उसको कोई भी ना देख पाए, क्योंकि शास्त्रों के अनुसार झाड़ू का जो सीधा संबंध होता है दोस्तों वो मां लक्ष्मी से होता है और चंद्र ग्रहण के दौरान झाड़ू को ना देखना चाहिए, ना उसका इस्तेमाल करना ही चाहिए। बस इन तीन चीजों का आपको ध्यान रखना है। और यकीन मानिए दोस्तों, इस चंद्र ग्रहण का कोई भी प्रभाव आपके और आपके परिवार पर नहीं पड़ेगा। अब आपको हम इस वीडियो में बताएंगे कि वो कौन से उपाय जिनको अगर आपने चंद्र ग्रहण वाले दिन कर लिया, यानी कि शरद पूर्णिमा के दिन कर लिया, तो इन उपायों को करने के बाद साक्षात आपको माता लक्ष्मी का वरदान और आशीर्वाद मिलेगा। परंतु वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन था, अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक कर सबसे पहला उपाय जो हम आपको बता रहे हैं वो है शनि दोष, मंगल दोष, साढ़े सात ही ढैया से बचने का महा उपाय। दोस्तों, अगर आपके ऊपर कोई भी दोष है, शनि दोष, मंगल दोष, आपके ऊपर साढ़े साती चल रही है, ढैया चल रही है, आपका दुर्भाग्य आपके पीछे पड़ा हुआ है, तो एक छोटा सा उपाय कर लीजिए। ये उपाय करने के बाद मान के चलिए आपके ऊपर जो भी दोषी होगा उस दोष से आपको मुक्ति मिल जाएगी। बहुत आसान से उपाय है। देखिए, अट्ठाईस दो हजार तेईस शनिवार के दिन चंद्र ग्रहण लग रहा है। इस दिन शनिवार भी पड़ रहा है और इस दिन शनि भगवान जागृत अवस्था में होंगे। इस दिन बस एक छोटा सा उपाय कर लीजिएगा। जैसे ही चंद्र ग्रहण का सूतक काल चार बजकर बत्तीस मिनट पर शुरू हो जाए, आपको एक काला कपड़ा लेना है, काले कपड़े पर डालना है एक मुट्ठी काली मिर्च और उसके ऊपर रखना एक रुपए का सिक्का। इस काले कपड़े की पोटली बना लीजिएगा, काले धागे का इस्तेमाल कीजिए। अब इस पोटली को के पूजा घर पर रख दीजिए। इतना करने के बाद 29 अक्टूबर 2023 को इसी काले कपड़े की पोटली को ले जाकर के शनि भगवान के मंदिर के बाहर किसी भी भिक्षुक को दान कर दीजिए। इतना उपाय अगर आपने कर लिया तो आपके ऊपर कोई भी दोषी होगा, वह दोष इस चंद्र ग्रहण के बाद पूरी तरह से खत्म हो जाएगा।
दूसरा उपाय जो हम आपको बताने जा रहे हैं दोस्तों, वो एक ऐसा उपाय है जिसको अगर आप करते हैं तो मान के चलिए आपके जीवन में धन की वर्षा होगी। अगर आप चाहते हैं कि माता लक्ष्मी के आशीर्वाद से इस शरद पूर्णिमा के बाद आपके जीवन में धन की वर्षा हो, मां लक्ष्मी जी की कृपा से आपके जीवन में इतना धन आएगा कि आपको धन की कमी ना हो, तो यह उपाय आपको करना है। चंद्र ग्रहण के सूतक काल से पहले मतलब चार बजकर बत्तीस मिनट से पहले यह उपाय आपको करना है। क्या करना है? आपको 28 अक्टूबर की सुबह दोपहर में कभी भी नहा लीजिएगा, उसके बाद लाल कपड़े पहन लीजिएगा। माता की पूजा में जब भी लाल कपड़े पहने जाए तो वो पूजा तुरंत सिद्ध हो जाती है। माता लक्ष्मी जी की जो भी आपके घर पर कला चित्र है वहां पर बैठेगा। फिर दीपक जलाए, एक लाल कपड़ा भी चाहिए, उसमें आपको रखना है एक मुट्ठी काली मिर्च, एक रुपए का सिक्का और पांच इलायची। हम फिर से रिपीट कर दे रहे हैं दोस्तों, एक मुट्ठी काली मिर्च, एक रुपए का सिक्का और पांच इलायची। इस कपड़े की पोटली बना लीजिए। पोटली को अपने हाथ में पकड़ लीजिए। माता लक्ष्मी के सामने उनके बीज मंत्र का जाप आपको सिर्फ 11 बार करना है। 11 नवंबर माता लक्ष्मी को बहुत प्रिय है। बीज मंत्र आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। महालक्ष्मी हम फिर से रिपीट कर दे रहे हैं दोस्तों, महालक्ष्मी। इस बीज मंत्र का जाप करने के बाद इसी पोटली को ले जाइए, अपनी अलमारी में तिजोरी में दक्षिण दिशा में रख दीजिए। इतना उपाय अगर आपने कर लिया तो मान के चलिए दोस्तों, सदैव माता लक्ष्मी की कृपा आप पर बनी रहेंगी। यह ध्यान खींचने का काम करेगी। यह आपके जीवन में एक चुंबक बन जाएगी, जिसकी वजह से जीवन में धन आने के सारे रास्ते खुल जाएंगे। अब मान लीजिए आपके जीवन में फिजूल खर्ची बढ़ गई है, आपके जीवन में जो धन आता है वो रुकता नहीं है, टिकता नहीं है, वो फिजूल खर्ची में उड़ जाता है। तो समझ जाइए आपके ऊपर ऐसा कोई दोष है जिसकी वजह से आपके जीवन में धन टिक नहीं रहा है। परंतु आपको क्या करना है, 28 अक्टूबर चंद्र ग्रहण के सूतक काल के बाद मतलब चार बजकर बत्तीस मिनट के बाद एक पीतल की कटोरी ले लीजिएगा और उस पीतल की कटोरी में गंगा जल उसमें डाल दीजिएगा, एक रुपए का सिक्का, और इसको ले जा करके अपने घर की छत पर ऐसी जगह रख दीजिएगा जहां पर चंद्रमा की थोड़ी सी रोशनी आती हो। अब आपको क्या करना है, उन्नत तीस अक्टूबर को उसी पीतल की कटोरी को उठा करके लाना है। ये जो एक रुपए का सिक्का कटोरी में रखा है, आपने इसको किसी लाल कपड़े में लपेट करके अपनी तिजोरी में रख देना और ये एक रुपए का सिक्का माता लक्ष्मी जी का वो आशीर्वाद बन जाएगा और आपके जीवन फिजूल खर्ची की पूरी तरह से बंद हो जाएगी। दौरान कुछ ऐसी गलतियां हैं जो आपको भूल कर भी नहीं करनी चाहिए। तो वो कौन सी गलतियां हैं जो चंद्र ग्रहण के सूतक काल के दौरान आपको नहीं करनी चाहिए? चलिए आपको एक एक करके, परंतु वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन था, वीडियो लाइक करना मत भूलिएगा। तो दोस्तों, चंद्र ग्रहण का सूतक काल 28 अक्टूबर की शाम चार बजकर बत्तीस मिनट से शुरू हो जाएगा। आपको इस बात का ध्यान रखना होगा, 28 अक्टूबर की शाम को जब चार बजकर बत्तीस मिनट बज जाए तो आपको इस दौरान ना तो नमक खरीदना है ना तो लोहा खरीदना है, वरना आपके जीवन में आपके ऊपर दरिद्रता अच्छा जाएगी।
दूसरा उपाय, चंद्र ग्रहण के सूतक काल के बाद ना तो मूर्ति ना तुलसी के पौधे को छुइएगा, ये बहुत ही अशुभ बताया गया है। हमारे वेद पुराण में इसकी सख्त मनाही है। तीसरा उपाय, चंद्र ग्रहण के सूतक काल के बाद आपको इस बात का विशेष करके ध्यान रखना होगा। अगर आपके घर पर कोई भी गर्भवती महिला है, वो ना घर से बाहर निकले और अपने दरवाजे को ना खोले। तीसरा उपाय, आपको इस बात का ध्यान रखना होगा, चंद्र ग्रहण के सूतक काल के बाद घर की महिलाएं घर की कंघी को ना देखे, ना कंघी का इस्तेमाल करे। इसी तरह 28 अक्टूबर 2023 को शनिवार पड़ रहा है और आपको इस बात का विशेष करके ध्यान रखना होगा। ये चंद्र ग्रहण के सूतक काल के बाद मांस, मछली, अंडा, गुटखा, पान, मसाला, दारू, इन सब से आपको बिल्कुल दूर रहना होगा। अगर आप इन चीजों का ध्यान नहीं देते हैं तो दोस्तों मान के चलिए इस चंद्र ग्रहण के बाद आपके जीवन में आपको शनि दोष, मंगल दोष, साढ़े साती ढैया जैसे दोषों का सामना करना पड़ सकता है। अभी तक हम वीडियो में बताया कि चंद्र ग्रहण के सूतक काल के बाद वो कौन सी गलती है जो आप भूल कर भी नहीं कर सकते। अब आपको हम इस वीडियो में बताते हैं कि चंद्र ग्रहण के दौरान वो कौन सी गलती है जो आपको भूल कर भी नहीं करनी चाहिए। देखिए, चंद्र ग्रहण जो लगने जा रहा है वो रात में ग्यारह बजकर तीस मिनट से शुरू हो जाएगा। इस दौरान बस आपको यह ध्यान रखना है कि आप और आपके पूरे परिवार में चंद्र ग्रहण लगने के बाद कोई भी ना खाना खाए, ना खाना बनाए। दूसरा, अगर आपकी शादी हो चुकी है तो आप अपने जीवन साथी से दूर रहेंगे। चंद्र ग्रहण के बाद आप लोग शारीरिक संबंध ना बनाएं। तीसरा, आप लोगों को इस बात का विशेष करके ध्यान रखना होगा, जैसे ही चंद्र ग्रहण लग जाता है घर की झाड़ू को ऐसी जगह छुपा दीजिएगा जहां पर उसको कोई भी ना देख पाए, क्योंकि शास्त्रों के अनुसार झाड़ू का जो सीधा संबंध होता है दोस्तों वो मां लक्ष्मी से होता है और चंद्र ग्रहण के दौरान झाड़ू को ना देखना चाहिए, ना उसका इस्तेमाल करना ही चाहिए। बस इन तीन चीजों का आपको ध्यान रखना है और यकीन मानिए दोस्तों, इस चंद्र ग्रहण का कोई भी प्रभाव आपके और आपके परिवार पर नहीं पड़ेगा। अब आपको हम इस वीडियो में बताएंगे कि वो कौन से उपाय जिनको अगर आपने चंद्र ग्रहण वाले दिन कर लिया, यानी कि शरद पूर्णिमा के दिन कर लिया, तो इन उपायों को करने के बाद साक्षात आपको माता लक्ष्मी का वरदान और आशीर्वाद मिलेगा। परंतु वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन था, अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक कर सबसे पहला उपाय जो हम आपको बता रहे हैं वो है शनि दोष, मंगल दोष, साढ़े सात ही ढैया से बचने का महा उपाय। दोस्तों, अगर आपके ऊपर कोई भी दोष है, शनि दोष, मंगल दोष, आपके ऊपर साढ़े सात ही चल रही है, ढैया चल रही है, आपका दुर्भाग्य आपके पीछे पड़ा हुआ है, तो एक छोटा सा उपाय कर लीजिए। ये उपाय करने के बाद मान के चलिए आपके ऊपर जो भी दोषी होगा उस दोष से आपको मुक्ति मिल जाएगी। बहुत आसान से उपाय है। देखिए, 28 2023 शनिवार के दिन चंद्र ग्रहण लग रहा है। इस दिन शनिवार भी पड़ रहा है और इस दिन शनि भगवान जागृत अवस्था में होंगे।
इस दिन बस एक छोटा सा उपाय कर लीजिएगा। जैसे ही चंद्र ग्रहण का सूतक काल चार बजकर बत्तीस मिनट पर शुरू हो जाए, आपको एक काला कपड़ा लेना है, काले कपड़े पर डालना है एक मुट्ठी काली मिर्च और उसके ऊपर रखना एक रुपए का सिक्का। इस काले कपड़े की पोटली बना लीजिएगा, काले धागे का इस्तेमाल कीजिए। अब इस पोटली को के पूजा घर पर रख दीजिए। इतना करने के बाद 29 अक्टूबर 2023 को इसी काले कपड़े की पोटली को ले जाकर के शनि भगवान के मंदिर के बाहर किसी भी भिक्षुक को दान कर दीजिए। इतना उपाय अगर आपने कर लिया तो आपके ऊपर कोई भी दोषी होगा, वह दोष इस चंद्र ग्रहण के बाद पूरी तरह से खत्म हो जाएगा। दूसरा उपाय जो हम आपको बताने जा रहे हैं दोस्तों, वो एक ऐसा उपाय है जिसको अगर आप करते हैं तो मान के चलिए आपके जीवन में धन की वर्षा होगी। अगर आप चाहते हैं कि माता लक्ष्मी के आशीर्वाद से इस शर पूर्णिमा के बाद आपके जीवन में धन की वर्षा हो, मां लक्ष्मी जी की कृपा से आपके जीवन में इतना धन आएगा कि आपको धन की कमी ना हो, तो यह उपाय आपको करना है। चंद्र ग्रहण के सूतक काल से पहले, मतलब चार बजकर बत्तीस मिनट से पहले यह उपाय आपको करना है। क्या करना है? आपको 28 अक्टूबर की सुबह दोपहर में कभी भी नहा लीजिएगा। उसके बाद लाल कपड़े पहन लीजिएगा। माता की पूजा में जब भी लाल कपड़े पहने जाए तो वो पूजा तुरंत सिद्ध हो जाती है। माता लक्ष्मी जी की जो भी आपके घर पर कलाचित्र है वहां पर बैठेगा। फिर दीपक जलाए। एक लाल कपड़ा भी चाहिए, उसमें आपको रखना है एक मुट्ठी काली मिर्च, एक रुपए का सिक्का और पांच इलायची। हम फिर से रिपीट कर दे रहे हैं दोस्तों, एक मुट्ठी काली मिर्च, एक रुपए का सिक्का और पांच इलायची। इस कपड़े की पोटली बना लीजिए। पोटली को अपने हाथ में पकड़ लीजिए। माता लक्ष्मी के सामने उनके बीज मंत्र का जाप आपको सिर्फ 11 बार करना है। 11 नवंबर माता लक्ष्मी को बहुत प्रिय है। बीज मंत्र आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। महालक्ष्मी, हम फिर से रिपीट कर दे रहे हैं दोस्तों, महालक्ष्मी। इस बीज मंत्र का जाप करने के बाद इसी पोटली को ले जाइए, अपनी अलमारी में तिजोरी में दक्षिण दिशा में रख दीजिए। इतना उपाय अगर आपने कर लिया तो मान के चलिए दोस्तों, सदैव माता लक्ष्मी की कृपा आप पर बनी रहेंगी। यह ध्यान खींचने का काम करेगी। यह आपके जीवन में एक चुंबक बन जाएगी, जिसकी वजह से जीवन में धन आने के सारे रास्ते खुल जाएंगे। अब मान लीजिए आपके जीवन में फिजूल खर्ची बढ़ गई है, आपके जीवन में जो धन आता है वो रुकता नहीं है, टिकता नहीं है, वो फिजूल खर्ची में उड़ जाता है, तो समझ जाइए आपके ऊपर ऐसा कोई दोष है जिसकी वजह से आपके जीवन में धन टिक नहीं रहा है। परंतु आपको क्या करना है, 28 अक्टूबर चंद्र ग्रहण के सूतक काल के बाद, मतलब चार बजकर बत्तीस मिनट के बाद, एक पीतल की कटोरी ले लीजिएगा और उस पीतल की कटोरी में गंगाजल उसमें डाल दीजिएगा, एक रुपए का सिक्का, और इसको ले जाकर के अपने घर की छत पर ऐसी जगह रख दीजिएगा जहां पर चंद्रमा की थोड़ी सी रोशनी आती हो। अब आपको क्या करना है, उन्नत 30 अक्टूबर को उसी पीतल की कटोरी को उठा करके लाना है। ये जो एक रुपए का सिक्का कटोरी में रखा है, आपने इसको किसी लाल कपड़े में लपेट करके अपनी तिजोरी में रख देना और ये एक रुपए का सिक्का माता लक्ष्मी जी का वो आशीर्वाद बन जाएगा और आपके जीवन फिजूल खर्ची की पूरी तरह।